नमस्ते आज मैं आपको बायोग्राफी बताने वाला हूँ ऐसे यंगर पॉलिटीशन लीडर की जिन्होंने अपना मुकाम हासिल करने के लिए बहुत महनत की बहुत ही कड़ा परिश्रम होता है ना वही किया इनोंने देखिए आज जब मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ इन लीडर पर और आप देखेंगे इनकी बारे में तो यह कुस्तो बात होगी इनमें तो चलिए विनर टाइम को बेश्ट करते हुए हम स्टार्ट करते हैं वेलकम टू मैं चैनल जिन्देगी मैं शिबम मौर ऐसे ही आपके लिए गन्टिनियों सीरीज लाता रहूंगा अच्छे अच्छे लोगों की आज हम बात करेंगे सचेन पाइलेट की जन्नोंने मात्र 26 साल की उमर में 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 मेंमर आफ पारलेमेंट की कुर्सी पे बैठा ह बैया हाँ यह Member of Parliament संसत की कुर्सी में बैठे रहे 26 साल की उमर में चलिए शुरू से सुरू करते हैंगे Welcome to my channel जिन्दिगी subscribe and hit the bell icon for latest update Sachin Pilot का जो जन्म है वो UP के सहारनपूर में हुआ था in the year 1977 आप देख सकते हैं UP के मैप में यह सहारनपूर जी यह जो रैड जो दिखा रहा है आपको यह सहारनपूर है इनके जो फादर थे जो राजस पाइलेट जो पहले Air Force में थे बाद में Congress leader बन गए थे मतलब एक प्रकास सेचेन पाइलेट का जो political background था यहीं से चालू हो गया इनके फादर तो Air Force में थे तो पोस्टिंग अलग अलग जगा होती रहती थी जो फोर्स बगारा में रहते हैं तो वो इसको अच्छे से के हैं और एक बात बता दो इनके फादर जो थे union minister में थे भिया इनके जो पीवी नरसिम्मा राओं की सरकार में जो बहुत बड़ी चीज होती है इंदा यह 2000 में इनके परिवार में बहुत ही दुखत समचार आने वाला था कि इनके जो फादर थे इनकी दैथ हो गई थी कार एक्सिडेंट में अब क्या था किसी ना किसी को पॉलिटिक्स को इस सफर को समालना था तो इनकी मदर बहुत ही बढ़ी है इनकी जो मदर रही रमा पाइलेट पॉलिटिक्स में उतरी हाँ भी या अब अब अपन चलते हूं इसको यहीं पर स्टॉप करते हैं अब पीछ इसे चलते हैंगे सेचन पाइलेट का जो सफूल कहां से किया इनका जो स्ट्डी वाला जो करियर रहा वो देखते हैं सेचन पाइलिट ने अपना स्कूल जो है एर फोर्स बाल भारती स्कूल जो की न्यू देली में वहाँ से कम्प्लीट किया फिर उनोंने यूनिवर्सिटी ओफ देली से से सेंट स्टिफन कॉलेज से बैचलर अफ आर्ट्स किया अब फिर उनोंने आयम्टी गाजियाबास से एक डिपलोमा किया है ना मार्केटिंग में फिर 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 उनोंने यूएसे जाकर एम्बीए किया वो भी वार्टन स्कूल ओफ उनिवर्सिटी ओप पैनि सल्वेनिया से ये ये यूएसे जगह है ये है फिलेडल्फिया में आईए मैं आपको इसकी लोकेशन बताता हूँ एक्जर्ट ये है कहाँ पे तो ये देखिए हमारे प्यारे भार्ट से जब हम लेफ्ट की तरफ जाएंगे नौर्थ अमेरिका में ये देखिए जो है ये फैली डेल्फिया है यहीं पे इनका जो वार्टन स्कूल ओफ उनिवर्सिटी है वो है फिर इनोंने वहीं पे ब्रिटिस ब्राड कास्टिंग कॉर्पोरेशन है उसके लिए काम किया फिर वो काम करने के बाद इनोंने जर्नल मोटर कंपनी है वहाँ भी इनोंने काम किया जो ये जर्नल मोटर कंपनी है ये अमेरिका की मल्टी नेशनल कंपनी में से है और इनोंने लौट कर आए तो इनके पेता जी जो रहे उनकी दैथ हो गई अब इनकी मदर जो रही वो पॉलिटेक्स में आ गई थी तो अब ये जो पढ़ कर जब लौटे हैं तो इन्होंने अपनी मा की पॉलिटेक्स में मदद की जितना भी अपना एजू के इसाना सब भो सेगड़ा सब नौलेज दिया मलब एक प्रकार से बहुत बढ़िया मदद की अपनी ममी अब सचेन पाइलिट जो हैं 26 साल के हो गए हैं अब हम इनका अब सबसे मलब जो यूवा जो होते न वो बन गई है अब 2009 में फिर से ये बैठे अजमेर से जीता अब इनोंने मलब हम इनकी फिर से जीत हो गई अब सचिन पाइलिट जो हैं होम अफेयर में लोग सबस्टेंडिंग कमीटी के मेंबर बन गए और फिर ये मनमोहन सिंग की जो सेकेंड मिनिस्ट्री रही उसमें क्या बन गए अब 2014 आ गया है तो 2014 में आप सभी जानते होंगे कि मोधी लहर चल गई और मोधी लहर में बहुत सारे जो कॉंग्रेस के दिक्कत नेता थे वो भी बह गए तो 2014 में जब ये आजमेर से बैठे तो ये हार गए अब 2014 में जब ये हार गए तो इन्हें अपॉंटिट कर दिया था प्रेसिडेंट आफ राजिस्थान प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी का है ना अब चूकी जब ये हार गए हैं तो इन्होंने 2014 से 2018 तक बहुत कड़ी महनत की बहुत कड़ा परिश्रम किया अब 2018 की जब विधान साव इलेक्शन हो रहे थे तो इन्होंने टोंक सीट से बैठे और ये टोंक सीट से जीत गए ये बहुत बड़ी उपलब दी रही उनके लिए ये टोंक आप इस मैप में देख सकते हैं ये जो रैड कलर का मारक हैगा ये यहीं है राजिस्थान में ये राजिस्थान में जब इलेक्शन होगा रहा 200 सीट के लिए तो इसमें जो कॉंग्रेस की जो सीट रही वो 100 रही औ और कॉंग्रेस विनर हो गई तब इसमें जो सीट मिनिश्टर है वो सचिण पाईलेट को ना बना कर असो गहलो दो को बना दिया तो इसमें कहीं ना कहीं मदभेत आ गई सचिण पाईलेट के अंदर अब भले ही शसिट मालेट मन से ना बोले पर रुबन में वो खट्अस त तराले नहीं दी गए तो इनके मान में कहीं ने कहीं कुछ नाराजगी आ गई और इसको देखते हुए आप अभी चर्चा में देख रहे होंगे पूरे न्यूस चैनल में यही चला है सेचिन पाइलेट ने कुछ सर्थ भी रखी और बोला कि नेक्स्ट तुनाव जो भी होगा उसमें चीफ मिनिस्टर मेरे को बनाया जाए पर इन्होंने नहीं माना और फिर सेचिन पाइलेट जैसे आप देखते हैंगे कि स्तीफा दे दी है कॉंगरिस से अब आज का लेक्चर मैं यही पे एंड करना चाहूंगा जो भी अपडेट होगा मैं इसमें अपडेट कर दूँगा आई होप आपको लेक्चर पसंद आया हो तो अगर पसंद आया तो आप लाइक सब्सक्राइब करें और शेयर करें लेक्चर को